आज मेरे लिए बड़ी खुसी की बात है कि मैं गोवा मुक्ती दिवस के अउसर पर आप सभी लोगों को दिल्ली से मात्र बधाई देने के लिए और शुब कामनाई देने के लिए आया हूँ गोवा की स्वाधिनता की साथ्वी जैनती के कारकम में प्रमुक रूप से उपस्थित गोवा के राजपाल श्री भगस जिनकोश्यारी जी मुख मंत्री डाक्टर प्रमोध सावंत जी केंद्री आयूस राजमंत्री श्री पद नायक जी विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष श्री दिगंबर कामत जी राज्य सरकार के मंत्री श्री मावेन गोंद्यों जी इस कारकम में उपस्थित सभी जन प्रतनिदीगर्म गोवा निवासी सभी प्रतिश्थित सम्मान्नी देवियो और सज्जनु आज की दिन गोवा के लिए ही नहीं बलकि पूरे भारत के लिए विशेश रूप से इसमरर करने का दिन है लगबग 450 बर्स के अउपनेवेशक सासन के बाद बर्स 1961 में आज के ही दिन गोवा को विदेशी सासन से मुक्त कराया गया था आज आप सब लोगों के साथ पूरा देश गोवा के साथ में मुक्ती दिवस का उत्सो मना रहा है विदेशी सासन से गोवा के मुक्ती के इस अइतिहासिक आउसर पर आप लोगों के बीच आकर मुझे अतियंत प्रसन्नता हुई मैं आप सभी को इस गोवापूरा दिवस की बधाई देता हूँ इस कारकम में आने के लिए आपके राज्य के मुक्ध मंत्री स्री प्रमोट सावंत जी मुझे मिले उनकी इक्षा थी कि मैं इस कारकम में सहभागिता भिक्त करूँ और मुझे सच-पुच में कुरोना महमारी से ना केवल हमारा देश भलकि पूरी दुनिया प्रकोपित है और ऐसे में हम सब लोग अपने को बचा करके रखने के एक मानसिक्ता बन गई लेकिन मेरे लिए भी अभी तक जितने भी कारकम हुए हैं अधिकतर वर्चुवल मोट के माध्यम से होते रहे ये मेरे लिए एक सारवजनिक रूप से दूसरा कारकम है जबकि मैं दिल्ली से निकला और मात्री इसलिए को मुझे लगा कि मुझे गोवा आए हुए लगबक दो वर्स की अवदी बीत चुकी होगी तो मुझे लगा कि मैं चल करके आप सब के भी हालचाल पूछू और आप सब की खुस खबरी लेकर के लेकिन मुझे आज ये जानकर प्रसनता हुई मैं समझ सकता हूँ कि कुरोना महमारी के कारण जो सोसल डिस्टेंसिंग है उसके कारण संख्या में कमी आती है और हर जेगे इसलिए वर्चुल मोड से कारकम करना अधिक उप्युक्त माना जाता है लेकिन जब मैं सहर में प्रिवेश कर रहा था वो तो कुछ प्रोटोकोल के कारण में समझ सकता हूँ कि प्रशाशन के लोग पूरी मार्केट बंद करवा देते हैं तो ऐसा लगने लगता है कि गोवा जिसके कलपना मेरे मन में में शायद कई बार आ चुका हूँ जो चहल पेल गोवा में रहती है तो ऐसा लगता है कि आज का दिन तो ये साम जो थी वो उजार सी थी गोवा की लेकिन मैं समझ सकता हूँ प्रशाशन की एक अपनी मजबूर पूरी होती है, जिसके कारण वो सिक्योर्टी को ध्यान में रखते हुए, ये सब भी आउपचा रेकता है, पूरी करते हैं, लेकिन मुझे खुसी आप सब लोगों से मिल करके हुई, क्योंकि आप सब यहां पर संख्या में कम हो सकते हैं, लेकिन आप प्रतिनिधित्तु करते हैं न केवल पनजी का, बलकि पूरे गोवा राज्य का, इसलिए मुझे आप सब से मिल करके अतियंत प्रसन्ता हो रही है, देवियों और सजनों, गोवा में उपनिवेशी सासन की निव, बासकोटी गामा के उन्नी 1498 में भारत आगमन के समय पढ़ गई थी, पूर्थ गाल की धार्मिक और सांस्कृतिक परंपराओं पर नियंत्रण स्थापित करने लगे, लोगों की नागरिक स्वतनत्ता चीनी जाने लगी, विरोध में धीरे-धीरे आवाज उठने वालों को जेल में बंद कर दिया जाता था, जनता का सोशन किया जाता था, इस थानी अर्थ व और अर्थ ब्यवस्ता पर पूर्थ गाली सासन के बिनाशकारी प्रभाव का जीवन्त चित्रण, यदि हमें देखना है कला के माध्यम से, तो हमें महान सुतंदता सेनानी और विद्वान, त्रिस्ताव दे ब्रेंगेजा कुनहान, कि हमें जो काल जयी कृतियां है, उन्हों कलामिड हमारे सामने रखा है, पहली है 400 years of foreign rule और दूसरी है the decolonization of Goans, उसे हमें जरूर देखना चाहिए, देवी और सज्जनों, महत्मा गांधी भी कहा करते थे, कि कस्मीर या किसी अन्राज की तरह गोवा भी भारत का अभिन अंग है, भारत की एकता और खंडता पर उन्हें अटूट विश्वास था, उनके इस विश्वास की पुष्टी बर्स 1929 के उनके इस कथन से होती है, जब उन्होंने कहा था कि हमारा देश, बिटिस, पूर्तिगाली, फ्रांसीसी, उपनवेशों में बिभाजत बन करके नहीं रहेग बलकि एक होकर रहेगा, गोवा की स्वाधिनता का संगर्स काफी लंबा चला, इसका अंतिम चरण जून 1946 में सुरू हुआ, जब नागरिक स्वतनता के निलंबन का विरोध करने के लिए, डक्टर रामनोहर लोहिया अपने बहादुर साथियों के साथ गोवा में गिरफतार किये गया, मुझे प्रसंदता हुई और मैं उसके लिए आप सब को गोवन्स को सलूट करना चाहूंगा, कि जिस इस मारक में आज मैंने सभी स्वतनता सेनानियों को स्रद्धानजली व्यक्त करने का जो मुझे अशोभाग मिला, उस समय मैंने देखा था, इस मारक में अन्य स्वतनतता सेनानियों के साथ साथ रामनोहर लोहिया का भे के नाम का भी उलेख किया गया, गांदी जी की तरह डाक्टर लोहिया का भी यही मानना था कि गोमानतक छेत्र भारत का हिस्सा है, और गांदी जी उनकी सराहना करते हुए उन्होंने कहा था, जिसको मैं कोट करना चाहता हूं, उन्होंने कहा था कि हाला कि मेरी राजनीती से डाक्टर लोहिया की राजनीती साहिद भिन्न है, फिर भी मैंने उनके गोवा जाने की और उहां की पुर्तगाली हुकूमत के कालेकार नामों की वो रिसारा करने की तारीफ की है, जब तक पूरा हिंदुस्तान फि अपनी इज़्जत को खोए बिना नागरिक स्वतनतता के बगैर नहीं रह सकता। डाक्टर लोहिया ने जो मसाल जगाई है, उसे अगर गोवा वालों ने बुझ जाने दिया, तो उनका नुक्सान ही होगा। ये गांदी जी के सब्द थे, मैं इसे अनकोट करता हूँ। आजादी की मसाल को बुझने नहीं दिया, इसे जलाए रखने के लिए अनेक स्वाधिनता सेनानियों ने अपना जीवन वलिदान कर दिया। आजादी के साथ फिर से एकाकार होने की चिर्स अविलासा की पूर्ती का संघर्स भी था। इस अविलासा की अविवक्ती मुक्ती संघर्स में तिरंगे के उप्योग में साफ दिखाई देती थी। राजनेतिक संघर्स के लिए गांदी वाधि मार्ग को अपनाना भी इसी भावनात्मक एकता का परिचायक था। गोवा को मुक्त कराने के लिए सभी समुदाय और संघर्स अपनिवेशिक राश्चत्ता के खिलाप मिलकर लड़े। आजाद गो मानतक दल, गोवा विमोचन समिती, गोवा मुक्ती सेना और राश्ट्री स्वयम सेवक संघ एक जुठ हुए। लेकिन मैंने कुछ केवल कुछ ही संस्थाओं का नाम लिया है। अनगिनत, योध्धा, सुतंतता सेनानी और जिनके संगटन थे, उन सब लोगों ने मिलकर के गोवा को मुक्त कराने के लिए एक साथ लड़ाई लड़ी। फ्रांसिस्को लुईस गोमेश ने गोमानत की इंडियन नेशनलिजम का स्वर बोलंद किया। और लुईस दे मेंजिस ब्रेंगेजा ने गोवा की स्वतंता के साथ साथ भारत के साथ एक ही करन का उद्धोस किया। देवी और सज्जनों, 15 अगस्त 1955 को महान स्वतंतता से नानीश्री एंजी गोरे के नितरत में एक विशाल सत्याग्रे सुरू किया गया। गोवा के बाहर के भारत वासी, इस्थानी मुक्ती आंदोलनों का समर्थन करने के लिए हजारों की संख्या में गोवा पहुचने लगे। स्वतंतता संग्राम में ब्यापक, जन भागीदारी को देखकर अउपनिवेशिक, सासक, आश्यर चकित रह गए। विशाल जन समर्थन को देखते हुए भारत सरकार ने भी अपने कूट नीतिक प्रियास तेश किये, लेकिन अपनिवेशिक, सासक, सत्ता से हटने के लिए तैयार नहीं थे। अंतिम बिकल्प के रूप में 17 दिसंबर 1961 को आपरेशन विजय शुरू हुआ गया। दो दिन बाद, यानि आज के ही दिन, 19 दिसंबर को गोवा के गवर्नर जनरल, मैनुवल, एंटूनियो, वासालो दा सिल्वा ने समर्पर कर दिया। गोवा फिर से भारत का अंग बन गया और मुक्त हो गया। देवियोर सज्जनों, ये है गोवा मुक्ती की एक छोटी सी जलक, उसके संगर्स की कहानी। गोवा की 160 किलोमीटर लंबी तट रेखा पर दुनिया के कुछ सबसे खूप सूरत समुदर तट मौजूद है। गोवा की प्राकृतिक शुष्मा अनूठी है और यहां के लोग अतिति देवो भो की परमपरा के सच्चे प्रतिनिदी है। मेरा अपना अनुभो भी इसी भावना की पुष्टी करने वाला रहा है। मुझे अनेकों बार पंजी आने का सोभाग मिला। संसदी प्रतिनिदी मंडल के संयोजक के रूप में यहां के सुंदर समुद्री तटों और हरे भरे बनों ने मुझे बहुत प्रभावित किया है। यहां के लोगों के अतिती सतकार ने मुझे हमेशा के लिए गोवा का प्रसंसक बना दिया। गोवा के लिए यह गौरों का विशय है कि यहां के लोगों ने समान नागरिक संक्ता को अपनाया है। ऐसा करने से यहां की संस्कृतिक विवित्ता को बढ़ावा मिला है। गोवा के हमारे भाई बहनों ने लोकतांत्रिक विवस्ता और सुशासन को मजबूत करने के साथ साथ सामपरदाइक सदभाव भी बनाये रखा है। जन्ता की सक्रिय भागीदारी वाला ये अनूठा माडल गोवा के लोगों की प्रगती सील सोच का एक उत्करस्ट उदाहरन है। देवी और सजनों जब गोवा को आजाद कराया गया था तब इसका आधार भूर धाचा और उद्योग धंदे विक्सित नहीं थे। आज गोवा जब अपनी आजादी के साथवें वर्स में प्रवेश कर रहा है तो ये देखकर गर्व होता है कि प्रति व्यक्ति आये के मामले में ये राज देश में पहले स्थान पर है। इसका स्रे गोवा के मेहनती लोगों, जन प्रतिनितियों, जन सेवकों तथा उद्योग छेत्र को जाता है। ये उपलब्दी किसी एक व्यक्ति की नहीं है, किसी एक विशेश संस्था की नहीं है, किसी कारकाल की नहीं है। बलकि गोवा जब से मुक्त हुआ है तब से ये विकास की यात्रा चलती है। और मैं कह सकता हूँ कि ये उपलब्दी कठन प्रियासों के बल पर प्राप्त हुई है। और इसमें वर्तमान एवं पूरवर्ती सरकारों का भी महत्पूर योग दान रहा है। आज यहाँ पूर्मुक मंत्री सी दिगंबर कामत जो वर्तमान में अपोजीशन लीडर है। उनकी भी राजी की प्रिगती में उन्होंने अपने कारकाल में भी गोवा की विकास के लिए अपना महत्पूर योग दान दिया है। और मैं आज आप सभी गोवन्स को जो यहाँ उपस्थित हैं और जो स्टेज पर हैं इस प्रिगती के लिए मैं आप सबको बधाई देता। आज जब पूरा देश आत्म निर्बर भारत के मंत्र पर चलते हुए इस्थानी अर्थ विवस्ता को मजबूत करने के लिए आगे बढ़ रहा है। तब गोवा के मुख मंत्री डाक्टर पमोट सावंत के गतिसील नेतरत में आत्म निर्बर भारत स्वयम पूर्ण गोवा की सराहनी पहल सुरू की है। वे अपने पूरवर्ती और आदर्स कर्म योगी स्वर्गी स्री मनोहर परिकर की सम्रद्ध विरासत को सच्चे अर्थों में आगे बढ़ा रहा है। गोवा के सकल घरेलू उत्पाद में उद्योगिक छेतर के योगदान का पृतिसत भी भारत में सबसे अधिक है। राज्य के छोटे आखार के बावजूद यहां बड़े बड़े उद्योगों ने उद्यमों ने निवेश किया है। गोवा अपने फार्मासेटिकल उत्पादकों की उच्छ गुरवत्ता के लिए जाना जाता है। COVID-19 महामारी से युद्ध में यहां की फार्मा कमपनियों ने देश-विदेश में उलेकनी भूमिका निवाई है। राज्य वित्पोशित स्वास्त भीमा योजना और सार्वजनिक स्वास्त के मजबूत भुनियादी धाचे के करण महामारी के दोरान गोवा की सरकार लोगों की समशित देखपाल करने में सक्षम रही है। शिक्षा के छेतर में भी गोवा ने अच्छी प्रगती की है। एन आई टी और आई टी को मिला कर यहां आठ इंजिनिरिंग कालेज है। यहां के प्रतिवाज सेवाओं और इंटरनेट सेवाओं के योजना वद्द्विस्तार को देखते हुए। गोवा अब इन्फो टेक कमपनियों का विकास केंद्र बनने की और अग्रसर है। अपने स्वक्षवाता वढ़ना आसान कनेक्टिविटी और प्राकृतिक सवंदर से भरपूल धर्ती के बलपर गोवा आज घरेलू और अंतरराश्टी परियटकों के लिए आकरशन का केंद्र है। भारत का अंतरराश्टी फिल्म होत्सव दो हजार चार से लगातार यहां आयोजित हो रहा है। मोपा में प्रस्तावित हवाई अड्डे के बन जाने से इस परियटन में और भी बरोत्री होगी। देविये सज्जनों, 19 दिसंबर 1961 का दिन गोवा और भारत के इतिहास में स्वर्णे मक्षुरों में दर्ज है। इस अवसर को अविस्मर्नी बनाने के लिए गोवा सरकार के विसेश प्रियासों की मैं सरहना करता हूँ। एक वर्स तक चलने वाले इन समारों की सफलता के लिए मेरी बहुत-बहुत शुब कामना है। गोवा के उत्साही और उत्सो प्रेमी निवाशियों को एक बार फिर से बधाई। धन्वाद जैहिंत।